Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको double layer strap baby top बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने सिर्फ एक मीटर जॉर्जेट का ब्लैक फैब्रिक लिया हुआ है और डेढ़ मीटर मैंने वाइट जॉर्जेट का ही फैब्रिक लिया हुआ है। तो सबसे पहले हम छोटे वाले पार्ट्स की कटिंग ब्लैक फैब्रिक पर करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने ट्रायंगल शेप में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। इस तरह से मैंने इसे ट्रायंगल शेप में बिछाया हुआ है। अभी ऊपर से जहाँ पर हमारा कोना है वहाँ पर हमें शोल्डर के लिए साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जहाँ पर भी हमारा साढ़े पाँच इंच पर निशान आता है वहाँ पर हमें निशान लगाते हुए एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है साढ़े पाँच इंच पर। अभी उसी के नीचे हमें साढ़े पाँच इंच पर आर्म होल के लिए निशान लगाना है। जहाँ पर हमने साढ़े पाँच इंच पर लाइन ड्रॉ की है उसी के नीचे हमें साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाते हुए आर्म होल के लिए भी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी बेबी की चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें हमें सिर्फ एक इंच ही एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने आठ इंच पर निशान लगाया है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करके सिर्फ एक इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। अभी आर्म होल के लिए हमें सिर्फ एक इंच पर निशान लगाना है। अभी के लिए हमें सिर्फ निशान ही लगा देना है और इस तरह से राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। अभी हम लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। तो जहाँ से हमने शोल्डर के लिए निशान लगाया है वहाँ से हम पंद्रह इंच पर निशान लगा लेंगे। ये हमारे छोटे वाले पार्ट्स की लंबाई होगी। आप चाहे तो अपनी पसंद से लंबाई कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अभी ऊपर से हम देख लेंगे ये लंबाई कितनी आई है। तो ये हमारी बीस इंच की लंबाई आई है। तो पूरे राउंड में हमें इसी तरह से बीस इंच पर निशान लगाते जाना है। ध्यान रहे इंची टेप को हमें इसी तरह से कोने के ऊपर रखना है और बीस इंच पर निशान लगाते जाना है। पूरे राउंड में बीस इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। ये हमारे छोटे वाले पार्ट्स की लंबाई रहेगी पंद्रह इंच की। अभी साइड से भी हम एक हल्की सी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इस तरह से हमें राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। अभी गले की चौड़ाई के लिए हमें ढाई इंच पर निशान लगाना है। इसमें हम स्ट्रेप बनाने वाले हैं तो गले की चौड़ाई हम ढाई इंच की रखेंगे। अभी गले की लंबाई के लिए हमें चार इंच पर निशान लगाना है। तो जहाँ से हमारी बंद वाली साइड है वहाँ से हमें चार इंच पर निशान लगा देना है। हम आगे और पीछे का गला सेम ही बनाने वाले हैं। अभी जो हमने ढाई इंच पर निशान लगाया है उसके नीचे हमें तीन इंच पर निशान लगाना है। ये हमारी स्ट्रेप की लंबाई रहेगी तीन इंच की। तो तीन इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है और इस निशान को जो हमने गले की लंबाई के लिए निशान लगाया है वहाँ तक हमें राउंड शेप दे देना है। और इसी निशान को हमें आर्म होल के साथ भी इसी तरह से मिला देना है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से।
तो ये शेप हमारा कुछ इस तरह से नज़र आएगा। ऊपर हमारी स्ट्रेप अटैच होगी। अभी जहाँ पर हमने गले की चौड़ाई के नीचे लाइन ड्रॉ की है उसका हम मेज़रमेंट ले लेंगे। तो ये हमारी तीन इंच की आई है, तो हमें इसे ध्यान में रखना है। तो तीन इंच की हमारी स्टेप रहेगी। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से हम कटिंग कर लेंगे। तो मैंने कटिंग कर दी है। अभी हम बड़े वाले पार्ट्स की कटिंग वाइट फैब्रिक के ऊपर करेंगे। तो वाइट वाले फैब्रिक को भी मैंने उसी तरह से ट्रायंगल शेप में फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। अभी जो हमने छोटा वाला पार्ट कट किया है उसे हमें इसी तरह से जहाँ से हमारी बंद वाली साइड है वहाँ कोने के ऊपर इस तरह से रख देना है और इसका नेक और आर्म होल हमें ऐसे ही एज इट इज़ ड्रॉ कर लेना है। जो हमने छोटा वाला ब्लैक पार्ट कट किया है उसे हमें बंद वाली साइड के ऊपर बंद वाली साइड ही होनी चाहिए। इसी तरह से हमें इसे ड्रॉ कर लेना है, लेकिन हम इसकी लंबाई बढ़ा देंगे। ये हमारा बड़ा वाला पार्ट रहेगा वाइट वाला। तो जितना हमारा ब्लैक वाले पार्ट की लंबाई है उससे तीन इंच लंबाई हमें एक्स्ट्रा लेनी है वाइट वाले पार्ट की। तो नीचे की तरफ से हम तीन इंच पर एक्स्ट्रा बढ़ाते हुए निशान लगाते जाएंगे इस तरह से और एक राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। तीन इंच लंबाई बढ़ाते हुए इस तरह से हमें राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। आप चाहे तो बड़ा वाला पार्ट ब्लैक कलर का भी कट कर सकते हैं और छोटा वाला पार्ट वाइट कलर का कट कर सकते हैं। अभी देखिए इस तरह से निशान लगाने के बाद हम ब्लैक वाले पार्ट को हटा देंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। कुछ इस तरह से हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो इस तरह से हमारे दोनों ही पार्ट्स की कटिंग हो चुकी है। इस तरह से वाइट वाले पार्ट के ऊपर हमारा ब्लैक वाला पार्ट रहेगा और ये दो पीस वाइट कलर के हैं और दो पीस हमारे ब्लैक कलर के हैं छोटी साइज़ के। अभी हमें स्ट्रिप बनानी है तो उसके लिए मैंने ये दो पट्टियाँ कट की हुई है और जो हमने स्ट्रिप की लंबाई तीन इंच की रखी थी तो उसका डबल छः इंच होता है और एक इंच हमें सिलाई के लिए रखना है तो मैंने सात इंच की पट्टी कट की हुई है। अभी हमें इस पट्टी को इस तरह से दोनों साइड से फोल्ड करते हुए एक बार फिर से फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। इसी तरह से दूसरी पट्टी को भी हम इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। तो देखिए मैंने दोनों पट्टियों को रेडी कर लिया है। अभी सबसे पहले हमें बड़ा वाला पार्ट यानी कि वाइट वाला पार्ट लेना है और उसके ऊपर जो हमारी गले की चौड़ाई है वहाँ पर हमें दोनों स्ट्रिप को इस तरह से रख देना है। उसके बाद हम ब्लैक वाले पार्ट को इसके ऊपर रखेंगे और जहाँ पर हमने स्ट्रिप लगाई हुई है वहाँ पर हम पिन से सिक्योर कर लेंगे ताकि ये स्ट्रिप हमारी इधर उधर ना जाए।
आप चाहे तो पूरे आर्म होल के ऊपर और गले के ऊपर पिंस लगा सकते हैं। उसके बाद हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। हमारे आर्म होल पर, नेक पर और दूसरे साइड के आर्म होल के ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। तो देखिए मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें छोटे-छोटे कट लगाएंगे। तो कट लगाते वक्त ध्यान रहे हमारी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। इस तरह से हमें इसमें कट लगा देने हैं। और कट लगाने के बाद जो हमारा ब्लैक वाला पार्ट है उसे हमें इस तरह से पलट देना है। तो ये स्ट्रिप इस तरह से हमारी बाहर की साइड पर निकल आएंगी। देखिए इस तरह से। अभी इसके ऊपर हम कवर सिलाई लगा देंगे आर्म होल पर, नेक पर और दूसरे साइड के आर्म होल पर। तो देखिए मैंने इस तरह से इसमें कवर सिलाई लगा दी है। अभी हम दूसरा पार्ट बनाएंगे। तो दूसरा पार्ट भी हमें पहले बड़ा वाला ही लेना है और उसके ऊपर जो हमने पहला वाला पार्ट रेडी किया है उसे हमें सीधा ही रखना है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से। और इसकी जो गले की चौड़ाई है वहाँ पर हमें दोनों स्ट्रिप को इस तरह से रख देना है दोनों साइड में। उसके बाद हमें छोटा वाला पार्ट यानी कि ब्लैक वाला पार्ट इसके ऊपर रखना है इस तरह से। उसके बाद हमने जो स्ट्रिप लगाई है वहाँ पर हम पहले पिंस लगा लेंगे दोनों ही साइड में। तो ये जॉर्जेट वाला फैब्रिक दोनों साइड से एक जैसा होता है तो हमें इसमें उल्टा सीधा देखने की ज़रूरत नहीं होगी। उसके बाद हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने इसके आर्म होल पर, नेक पर और दूसरी साइड के आर्म होल पर सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें भी छोटे-छोटे कट लगा देंगे और ब्लैक वाले पार्ट को इस तरह से पलट देंगे तो ये दोनों साइड से हमारी स्ट्रिप इस तरह से बाहर निकल जाएंगी। और पलटने के बाद हमें दूसरे वाले पार्ट के ऊपर भी हमें कवर सिलाई लगा देनी है, नेक पर और आर्म होल के ऊपर। तो देखिए इस तरह से मैंने कवर सिलाई लगा दी है और ये स्ट्रिप हमारी इस तरह से बीच में आई है। अभी हम इसकी फिटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरह से जो दो साइड के छोटे वाले पार्ट यानी कि ब्लैक वाले पार्ट है उसे हमें इस तरह से पकड़ना है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें ब्लैक वाले पार्ट को इस तरह से पकड़ना है। उसके बाद हमें इसमें सिलाई लगानी है। तो एक इंच का गैप देते हुए जहाँ तक हमारा वाइट वाला फैब्रिक है, बड़ा वाला जो पार्ट है यानी कि वाइट वाला जो पार्ट है उसमें हम तीन से चार इंच तक ही सिलाई लगाएंगे, नीचे की साइड सिलाई नहीं लगाएंगे। इसी तरह से दूसरे साइड भी वाइट वाले पार्ट में हम तीन से चार इंच तक ही सिलाई लगाएंगे, एक इंच का गैप रखते हुए। तो देखिए मैंने इस तरह से इसमें सिलाई लगा दी है। अभी जहाँ तक भी हमें इसमें सिलाई लगाई है वहाँ पर हमें एक छोटा सा कट लगाना है। देखिए इस तरह से हम एक छोटा सा कट लगा देंगे तो हमारा फैब्रिक मोड़ने में हमें आसानी होगी। इसी तरह से दूसरी साइड पर भी जहाँ तक हमने सिलाई लगाई है वहाँ तक हमें, वहाँ पर ही हमें एक छोटा सा कट लगाना है। कट लगाते वक्त ध्यान रहे हमारी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। उसके बाद जो नीचे की साइड हमारी खुली हुई साइड है उसे हमें इस तरह से सीधी साइड से ही सिलाई लगानी है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से। तो पहली सिलाई हमने उल्टी साइड से लगाई थी, तो इस तरह से हमें फैब्रिक को सीधी साइड से ही सिलाई लगानी है। नीचे वाली जो हमारी खुली हुई साइड है उसे हमें इस तरह से दोनों ही साइड को मिलाते हुए इस तरह से हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। जहाँ पर हमने कट लगाया था वहाँ से नीचे हमें सिलाई लगानी है। इसी तरह से दूसरी साइड पर भी हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। इस तरह से हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे दोनों ही साइड से। तो सीधी साइड से पलटने के बाद ये सिलाई हमारी विजिबल नहीं होगी। इस तरह से हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने इसमें सिलाई लगा दी है दोनों ही साइड से। अभी इसे हम इस तरह से सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद आपको पता चलेगा ये सिलाई हमारी इस तरह से विजिबल नहीं होगी, क्योंकि हमारा बड़ा वाला पार्ट है उसके ऊपर हमारा छोटा वाला पार्ट आता है। तो नीचे की साइड से इस तरह से हमारी सिलाई कवर होनी चाहिए, तो हमें इसी तरह से सिलाई लगानी होगी। आप देख सकते हैं इस तरह से हमारी सिलाई कवर अप हो चुकी है। इसके ऊपर हमारा छोटा वाला पार्ट आएगा। अभी जो इसकी नीचे की बॉर्डर है इसमें आपको स्टिच करवानी होगी। स्टिच करवाएंगे तो ही इसका फॉल बहुत ही अच्छे से आएगा। तो दोनों ही पार्ट्स में आपको स्टिच करवानी होगी, या फिर आप चाहे तो इसकी बॉर्डर को इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए भी इसमें सिलाई लगा सकते हैं, ऊपर और नीचे के दोनों ही पार्ट्स में। तो अभी के लिए मैंने इसे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा दी है। अभी जहाँ पर हमने स्टेप लगाई है वहाँ पर हम बो अटैच करेंगे। तो ये मैंने छोटी साइज़ का पीस कट किया हुआ है, इसे हमें इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है दोनों ही साइड से। और डबल फोल्ड करने के बाद हम इसके दोनों साइड के किनारों पर सिलाई लगा देंगे और सिलाई लगाने के बाद हम इसे सीधी साइड पर पलट देंगे। तो देखिए मैंने इसे सीधी साइड पर पलट दिया है। अभी इसके बिल्कुल सेंटर में हमें नीडल और थ्रेड की मदद से इस तरह से टाके लगाकर इसका बो बना लेना है। और बो बनाने के बाद जहाँ से हमने स्ट्रिप लगानी शुरू की है वहीं पर हमें इसे नीडल और थ्रेड की मदद से लगा देना है। आप चाहे तो इसे बिना बो लगाए भी ऐसे ही पहन सकते हैं। तो देखिए मैंने दोनों साइड में बो अटैच कर लिए हैं और इसी के साथ ही हमारा double layer strap baby top बनकर रेडी हो चुका है और यह है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.